जैपूर से बड़ी खबर का रुख करते हैं आपको बता दे कि जैपूर से ये इस वक्त की बड़ी खबर है विधायक रफीक खान के साथ मारपीट परकंड पर ये पूरी खबर है आपको बता दे कि आज सुबह उनके निवास के गेट पर हुई मारपीट ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपूर से पुलिस की प्रारंबिक जांच में आया सामने पैरा मिलिटरी फोर्स में असिस्टेंट कमांडेट रह चुका है विकास चोधरी जिसने मारपीट की है राष्ट पती के हाथो शोर ये चकर विजेता है विकास आपको बता दे की जैपूर से बड़ी ख़बर है जहां रफिक खान विधायक के साथ मारपीट की गई है वर्ष साथ जैपूर से जुड़ चुके हैं जी सुरेंदर बताईए क्या कुछ पूरा मामला है एक अपने घर से जो है विधार विधान सभा के ये निकल रहे थे तभी उस वरक पे जो है वो कुछ बातों को लेकर के उनसे पेरे युवक बातचीत करता है और बातचीत के दोरान जब विधायक उसकी बात को अल्व तुना करता है तो वो गुच्ते में आ करके इस तरीके से जो है वो मारपीट की जाती है अला कि सुचना मिलने पर जो है वहां पर पुलिस पहुंची करता है डी के तमाम पुछता ही जा रही है वह स्था है कि नहीं जो है नहीं एक हो कसा मार फिंट की आग से जो आकलने तो बिधायके पास वो व्यक्तित मोंचा था अब जिस तरीके से बताया जा रहा है कि हमला वर पुर्व जवान रे चुका है इसी के साथ पर यहां पर इस तरीके से यह तस्वीर जो आई है वो कहने कहीं बैस शर्मनाग तस्वीर है और सुरेंदर मैं आप से यह भी पूछना चाहूँगा जिस परकार से मारपीट का यह पूरा मामला सामने आया है हम निउस 21 पर एक्स्क्लूजिव तस्वीरे भी दिखा रहे हैं जिस परकार से हम वीजुव में देख पा रहे हैं तो विकास जो है असिस्टेंट कमांडेट रह चुका है उसके साथ भी मारपीट की गई है यहां पर जिस परकार से हम वीडियो में देख सकते हैं? यहां पर जिस परकार से हम वीडियो में देख सकते हैं? यहां पर जिस परकार से हम वीडियो में देख सकते हैं? यहां पर जिस परकार से हम वीडियो में देख सकते हैं? यहां पर जिस परकार से हम वीडियो में देख सकते हैं? यहां पर जिस परकार से हमारे समबादाता ने बताया कि जो यह तस्वीर नहीं देख सकते हैं? विदायक रफीक खान के साथ मारपीट का है पूरा परकर्ण है हमने आपको एक्सक्लूजीव तस्वीरे दिखाई किस परकार से है वो एक युवक आता है उनसे बातचीत करता है उसके बाद उनकी गिरेबान पर हाट डालने की भी बात सामने आई जिसके बाद वहां जो र मिलीटरी फोर्स में असिस्टेंट कमांडेट रह चुका है इसके साथ ही राष्टपती के हातों शोरे चकर विजेता भी है साल दो हजार इकिस में पेपर लीक से आहत होकर सी आर्पी अप से इन्होंने वी आरस लिया था फिलहाल पुलीस पूरे मामले की जांच कर रही है और इसमें जिस भी परकार की अपडेट होगी हम आपको देंगे फिलहाल के लिए इतना ही देखते रहिए न्यूस्ट्वंट्यवन